Welcome to Skillshala. मैं हूं Sahil Sharma और MS Excel की लेक्चर सीरीज़ के आज के लेक्चर में हम अलाइनमेंट ब्लॉक में आने वाली ऑप्शन ओरिएंटेशन के बारे में जानेंगे। ओरिएंटेशन एक ऐसी ऑप्शन है जिसकी हेल्प से आप अपने डेटा को अलग-अलग एंगल्स पर रोटेट कर सकते हैं। तो चलिए ये कैसे पॉसिबल है आज के लेक्चर में समझते हैं। अभी आपके सामने MS Excel की एक फाइल ऑलरेडी ओपन है। इस फाइल में ये जो फर्स्ट रो है इसके अंदर जो ये डेटा है मैं इसको रोटेट करना चाहता हूँ। इसको रोटेट करने के लिए ये जो अलाइनमेंट ग्रुप है इसके अंदर ये ऑप्शन है ओरिएंटेशन की। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो एक लिस्ट जो है वो मेरे सामने ओपन हो जाएगी। इसमें सबसे पहले लिखा है एंगल काउंटर क्लॉकवाइज। आप यहाँ पर क्लिक कर दें तो आपका डेटा काउंटर क्लॉकवाइज रोटेट हो चुका है। अब आप अगर अपने डेटा को नॉर्मल पोजीशन में लेके आना चाहते हैं फिर से तो यहाँ पर क्लिक करें और एंगल काउंटर क्लॉकवाइज पर दोबारा से क्लिक कर दें। यानी ये एक टोगल बटन की तरह एक्ट करता है। जब हम इस पर क्लिक करते हैं फर्स्ट टाइम तो ये डेटा को रोटेट करता है और जब दोबारा से क्लिक करते हैं तो ये उसको उसकी पुरानी पोजीशन पर ले आता है। अब हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, ये है एंगल क्लॉकवाइज। जब हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका डेटा क्लॉकवाइज मूव हुआ है। ठीक है जी। तो अभी हमें क्या करना है, अभी हमें अगर इसको नॉर्मल करना है तो यहाँ पर क्लिक करके एंगल क्लॉकवाइज पर दोबारा से क्लिक कर देंगे। अब मैं यहाँ पर आता हूँ, यहाँ पर है वर्टीकल टेक्स्ट। फिलहाल मैं इस ऑप्शन को छोड़ रहा हूँ, इसको मैं बिल्कुल एंड पे करवाऊंगा। उससे पहले आप रोटेट टेक्स्ट अप की ऑप्शन को देखें। आप यहाँ पर क्लिक करें तो आप देखेंगे कि आपका डेटा अप की तरफ रोटेट हुआ है, नीचे से स्टार्ट हो रहा है और ऊपर की तरफ जा रहा है। अब आप क्या करें, अब आप यहाँ पर क्लिक करके इसको फिर से रोटेट टेक्स्ट अप पर दोबारा से क्लिक करेंगे तो आपका डेटा फिर से नॉर्मल हो जाएगा। अब आप यहाँ पर आएँ और यहाँ पर है रोटेट टेक्स्ट डाउन, आप यहाँ पर क्लिक कर दें तो आप देखेंगे कि आपका डेटा टॉप से बॉटम की तरफ मूव हुआ है। तो ये तो थी अलग-अलग ऑप्शंस जिससे आप डेटा को रोटेट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ से इनको रोटेट करते हैं तो आपको पता कैसे चलेगा, अगर आप देखना चाहते हैं कि आपका डेटा इन पे क्लिक करने पर किस किस एंगल पर मूव हुआ है, या क्या आप अपनी मर्जी से एंगल बता सकते हैं कि हमारा डेटा इस पर्टिकुलर एंगल पर मूव हो, तो जी हाँ, ये पॉसिबल है। अभी मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। अभी मेरा डेटा किसी एंगल पर रोटेट नहीं है। मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, क्लिक करने पर एंगल काउंटर क्लॉकवाइज पर क्लिक करता हूँ, मेरा डेटा काउंटर क्लॉकवाइज रोटेट हो गया। अब ये किस एंगल पर रोटेट हुआ है ये देखने के लिए मैं यहाँ पर आऊँगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे हम तो ये देखिए आपका डेटा 45 डिग्रीज पर रोटेट हुआ है। किस डिग्री पर रोटेट हुआ है? 45 डिग्रीज पर रोटेट हुआ है। अब मैं यहाँ पर ओके पे क्लिक कर देता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर फिर से क्लिक करके नॉर्मल कर देता हूँ और एंगल क्लॉकवाइज पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर क्लिक करूँगा, देखूंगा कि मेरा डेटा माइनस फोर्टी फाइव डिग्री पर रोटेट हुआ है। ओके पे क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आएँ, यहाँ पर फिर से क्लिक करें।
अब आप यहाँ पर आएँ और यहाँ पर रोटेट टेक्स्ट अप पर क्लिक करें। जैसे आप रोटेट टेक्स्ट अप पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका डेटा 90 डिग्री पर रोटेट हुआ है। ओके पे क्लिक करें। अब आप यहाँ पर आएँ, यहाँ पर फिर से क्लिक कर दें। अब आप रोटेट टेक्स्ट डाउन पर क्लिक करें, यहाँ पर क्लिक करें तो आप देखेंगे कि आपका डेटा माइनस नाइन्टी डिग्री पर रोटेट हुआ है। ये जो आप बाहर से रोटेशन कर रहे हैं ना, यहाँ पर इन ऑप्शंस पे क्लिक करके ये ये चीज़ें आप यहाँ से भी कर सकते हैं। आप यहाँ से 90 डिग्री लिख सकते हैं। जब आप 90 डिग्री लिखेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे तो आपका डेटा 90 डिग्री पर मूव हो चुका है। अब आप यहाँ पर क्लिक करें, क्लिक करने के बाद यहाँ पर 45 डिग्री लिखें तो यहाँ पर ओके पे क्लिक करें तो आपका डेटा 45 डिग्री पर मूव हो चुका है। और आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर क्लिक करें, ये जो पर्टिकुलर हैंड आप देख रहे हैं जो टेक्स्ट के साथ ये जो एरो दिखाई दे रही है, आप इसको भी मूव कर सकते हैं। ये जो एरो है ये 90 डिग्री से माइनस नाइन्टी डिग्री तक इसको मूव किया जा सकता है। जब आप इन पोजीशंस पर 90 डिग्री पर, 45 डिग्री पर, यहाँ पर जो है ये 0 डिग्री पर, ये है माइनस फोर्टी फाइव डिग्री पर और ये माइनस नाइन्टी डिग्री पर जब इसके हैंड को लेके आते हैं, इस एरो को लेके आते हैं, तो ये जो पॉइंट्स बने हुए हैं ये पर्टिकुलर पॉइंट्स अपना कलर चेंज कर लेते हैं। जैसे यहाँ पर ये कलर इस पॉइंट का रेड हो चुका है। जब मैं इसको 45 पर लेके जाऊंगा, माइनस फोर्टी फाइव पर, इसका कलर फिर से रेड हो जाएगा। तो आप यहाँ पर भी इसको रोटेट करके भी नीचे डिग्री को सेट कर सकते हैं, ये आपके हैंड में है। और साथ ही साथ आप यहाँ पर कोई भी डिग्री एंटर भी कर सकते हैं। जैसे मैंने 56 डिग्री एंटर कर दिया, मैं चाहता तो मैं इसको रोटेट करके भी 56 पर लेके आ सकता था। मैंने ओके पे क्लिक किया तो ये देखिए ये मेरा डेटा जो है वो 56 डिग्री पर मूव हो चुका है। अब मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, क्लिक करने पर अब आपके पास एक तो ये ऑप्शंस हैं कि आप यहाँ पर क्लिक करके कर लें, दूसरा ये है कि आप यहाँ से डिग्री कर लें, तीसरा ये है कि आप इसको यहाँ से रोटेट कर सकते हैं और इसकी लिमिट माइनस नाइन्टी डिग्री से प्लस नाइन्टी डिग्री के बीच में आती है। अभी हमने एक ऑप्शन को छोड़ा हुआ है, वो ऑप्शन कौन सी है? वो ऑप्शन ये है कि जब आप यहाँ पर क्लिक करते हैं ना, तो ये देखिए ये बॉक्स आपको दिखाई दे रहा है। हम या तो इस बॉक्स की बात करेंगे या फिर हमने एक ऑप्शन जो है यहाँ पर छोड़ी हुई है, यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर क्लिक करें और ये है वर्टिकल टेक्स्ट, इस पर क्लिक करके देखते हैं। ये देखिए आपका टेक्स्ट जो है वो वर्टिकली आ गया। ये जो टेक्स्ट आया है ना, ये वर्टिकली टेक्स्ट आया है, यानी टॉप टू बॉटम आया है। अब आप कहेंगे सर कि जब हम यहाँ पर क्लिक करते हैं और रोटेट टेक्स्ट डाउन करते हैं फिर भी तो यही होता है। मैं इसको दोनों को करके दिखाता हूँ आपको। इसको पकड़ें ज़रा आप और यहाँ पर आप क्या करें, यहाँ पर क्लिक करें और यहाँ पर आप रोटेट टेक्स्ट डाउन पर क्लिक कर दें। फिर से आएँ यहाँ पर और यहाँ पर रोटेट टेक्स्ट डाउन पर क्लिक करें और यहाँ पर आप क्या करें, यहाँ पर आप वर्टिकल टेक्स्ट पर क्लिक करें। अब देखिए इसमें और इसमें डिफरेंस है।
अब आ तो ये भी टॉप टू बॉटम रहा है, आ ये भी टॉप टू बॉटम रहा है, लेकिन जब मैं इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे क्लिक करके देखता हूँ ना, तो ये क्या है, माइनस नाइन्टी डिग्री। क्या है, माइनस नाइन्टी डिग्री, यानी डेटा को माइनस नाइन्टी डिग्री पर रोटेट किया गया है। तो आप कहेंगे तो इसको भी तो माइनस नाइन्टी डिग्री पर ही रोटेट किया होगा। जी बिल्कुल नहीं। इसको क्या किया है, यहाँ पर क्लिक करें, क्लिक करने पर ये तो यहाँ पर जीरो डिग्री शो कर रहा है। अगर ये जीरो डिग्री शो कर रहा है तो इसका मतलब ये है कि इसको रोटेट नहीं किया गया, इसकी डायरेक्शन को ही चेंज कर दिया गया है। अब ये डेटा जब आप टाइप करेंगे तो ये टॉप टू बॉटम ही आएगा, रोटेट करके इसको टॉप टू बॉटम नहीं किया गया, इसकी डायरेक्शन को ही चेंज कर दिया गया है। डायरेक्शन को चेंज करने के लिए आप या तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ये वर्टिकल टेक्स्ट यहाँ पर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप क्या कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि इसका कलर ब्लैक हो गया है और ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये टॉप टू बॉटम आ चुका है। जब मैंने लास्ट लेक्चर में, जिन्होंने मेरा लास्ट लेक्चर देखा है, मैंने उसमें बताया था कि इंडेंटेशन कब मिलती है। इंडेंटेशन मिलती है लेफ्ट के साथ या राइट के साथ। अब आप क्या करें, यहाँ इसको सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आए, लेफ्ट इंडेंट लिखा है, राइट इंडेंट लिखा है, इसको हम ओके करके बंद कर देते हैं। अब आप यहाँ पर आए, यहाँ पर आने पर यहाँ पर क्लिक करें, क्लिक करने पर यहाँ पर आए, ये क्या लिखा है, टॉप इंडेंट, बॉटम इंडेंट। यहाँ पर है लेफ्ट इंडेंट और राइट इंडेंट नहीं है। क्या कारण है इसका? कारण ये है कि डेटा की डायरेक्शन चेंज हो चुकी है। अब अगर आप डेटा को इस सेल के अंदर टाइप करेंगे ना तो वो टॉप टू बॉटम टाइप होगा, वो हॉरिजॉन्टली टाइप नहीं होगा। अगर वो हॉरिजॉन्टली टाइप ही नहीं होगा तो हॉरिजॉन्टल इंडेंटेशन का तो कोई मतलब ही नहीं बनता। किसका मतलब बनता है फिर? Top indentation का मतलब बनता है, बॉटम इंडेंटेशन का मतलब बनता है। ठीक है, अब क्या इस इंडेंटेशन को हम इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं? तो बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करें, ये देखिए यहाँ पर जीरो लिखा है। अब आप क्या करें, अगर आप इसकी बॉटम इंडेंटेशन को बढ़ा देते हैं, ये देखिए मैंने बॉटम इंडेंटेशन को बढ़ा दिया। बॉटम इंडेंटेशन को बढ़ाने से ये बॉटम के बॉर्डर से दूर चला जाएगा, जैसे लेफ्ट टू राइट इंडेंटेशन में होता था। लेफ्ट इंडेंटेशन को बढ़ाने से डेटा लेफ्ट बॉर्डर से दूर की तरफ जाता था। अब मैं यहाँ पर ओके पे क्लिक करता हूँ तो ये देखिए डेटा जो है वो बॉटम बॉर्डर से दूर चला गया, अपर की तरफ चला गया। अब हम इसको फिर से सिलेक्ट रखते हैं, यहाँ पर क्लिक करते हैं, यहाँ से हम बॉटम इंडेंटेशन को ज़ीरो कर देते हैं। यहाँ पर आते हैं टॉप इंडेंटेशन पर और यहाँ पर टॉप इंडेंटेशन को फाइव कर देते हैं। अब डेटा नीचे की तरफ जाएगा, टॉप के बॉर्डर से दूर जाएगा। यहाँ पर ओके पे क्लिक करें तो आप देखेंगे कि डेटा जो है ऊपर वाली इंडेंटेशन को छोड़कर नीचे की तरफ मूव हुआ है, क्योंकि हमने टॉप इंडेंटेशन को फाइव किया है। तो इस तरह से हमेशा याद रखिए कि इंडेंटेशन हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट की प्रॉपर्टी नहीं है, ना ही वर्टिकल अलाइनमेंट की प्रॉपर्टी है। ये प्रॉपर्टी बनती है हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट की तब जब हम डेटा को हॉरिजॉन्टली अलाइनमेंट अलाइन करते हैं, और ये प्रॉपर्टी बनती है वर्टिकल अलाइनमेंट की तब जब हम डेटा को वर्टिकली टाइप करते हैं। तो अभी हमारे पास ये आज़ादी है कि हम डेटा को क्योंकि वर्टिकली टाइप कर सकते हैं। जैसे अगर मैं इसको यहाँ से हटा दूँ ठीक है। तो इस सेल में अगर मैं डेटा एंटर करूं तो आप देखेंगे कि डेटा जो है वो वर्टिकली चेंज हो गया है। और ये चेंज किसी एंगल पे मूव होके नहीं हुआ है, ये जो चेंज हुआ है ना, ये एंगल पे मूव होके चेंज हुआ है। यहाँ पर क्लिक करें और यहाँ पर आएँ तो आपको कुछ देखने को नहीं मिलेगा, बॉटम इंडेंट और लाइफ लेफ्ट या टॉप इंडेंट। जब आप यहाँ पर आएंगे ना, यहाँ पर क्लिक करेंगे तब आपको टॉप इंडेंट और बॉटम इंडेंट को देखने को मूव करेगा, क्योंकि डाटा जो है वो किसी एंगल पर मूव ही नहीं हुआ है, टेक्स्ट की डायरेक्शन तो जीरो डिग्री है, है ना। और जैसे ही आप इसको मुंह हल्का सा हिलाएं हिलाएंगे तो ये देखिए, ये जो ब्लैक आपको दिख रहा था अब ये ब्लैक नहीं रहा। क्यों नहीं रहा? क्योंकि आपने इसको मूव कर दिया, आपने इसको किसी एंगल पे कर दिया। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर से यहाँ पर इंडेंट लिखा हुआ आ जाएगा। आप यहाँ पर दोबारा क्लिक करेंगे वो चला जाएगा, साथ ही साथ यहाँ पर जो इंडेंट लिखा हुआ था वो भी चला जाएगा। तो इस तरह से आप डेटा को अलग अलग एंगल्स पर रोटेट कर सकते हैं, उनकी डिग्रीज को डिफाइन कर सकते हैं जहां पर आपको उसको रोटेट करना है। साथ ही साथ आप डेटा को वर्टिकल अलाइन भी कर सकते हैं विदाउट किसी एंगल पर मूव किए हुए उसको। इसमें आपको मैं एक और चीज़ बता देता हूं, आप यहां से ऑल्ट को प्रेस करें, एच को प्रेस करें। ऑल्ट और एच को प्रेस करने के बाद यहाँ पर क्या लिखा हुआ आया है, एफ क्यू। अब आप एफ और क्यू को इकट्ठा प्रेस करें, ऑल्ट एच और एफ क्यू, ये आपको याद रखना है सिर्फ, ऑल्ट एच एफ क्यू। उसके बाद अलग अलग ये हैं, ओ है, एल है, वी, यू, डी और एम, जिसका प्रेस करेंगे वो ऑप्शन जो है वो चल पड़ेगी। साथ ही साथ आप यहाँ पर क्लिक करके इसको खोलने की बजाय आप यहाँ पर क्लिक करके, यहाँ पर क्लिक करके भी इसको ओपन कर सकते हैं। वैसे तो इस पर्टिकुलर बॉक्स को ओपन करने के कई मेथड्स मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। तो मुझे पूरा यकीन है कि आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर आज का लेक्चर आपको अच्छा लगा है तो इस लेक्चर को आप लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें। आज के लेक्चर में इतना ही, नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। Thank you very much.